StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों रिसेंटली कोलकाता में जो हॉरिफिक इंसिडेंट हुआ है इसको लेकर पूरा देश अभी भी काफ़ी चिंतित है और इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में भी सुनवाई चल रही है इस समय। लेकिन मैं आपको बता दूं, इसी बीच खबर ये आती है कि mamata banerjee जो चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल की, उन्होंने इस इंसिडेंट के बाद PM Modi को डायरेक्टली एक खत लिखा है और उसके अंदर कुछ मेजर्स की बात कही है। तो इसके बारे में तो हम इस वीडियो के अंदर जानेंगे, लेकिन साथ ही साथ मैं आपको यह भी बताने की कोशिश करूंगा कि क्या एक्चुअल में कानून स्ट्रिक्ट कर देने से, क्या अगर हम कह देते हैं कि हर एक रेप केसेस में फांसी की सजा होगी, कैपिटल पनिशमेंट होगा, क्या उससे यहाँ पर रेप केसेस कम हो जाते हैं? पिछला पास्ट ट्रेंड क्या कहता है? क्योंकि आप सबको याद होगा जो निर्भया वाला केस हुआ था 2011-12 में, काफ़ी इसको लेकर चर्चा हुई थी और बहुत स्ट्रिक्ट कानून भी बनाने की कोशिश की गई। क्या उसके बाद से चेंजेस हुआ है हमारे सोसाइटी के अंदर? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और नहीं हुआ है तो हमें क्या कदम लेना चाहिए, क्या इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा इस वीडियो के माध्यम से। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सबको ये भी बता दूं कि आप में से जो भी लोग 2025 की UPSC की तैयारी कर रहे हैं, हमारा जो नया बैच है UPSC का वो 31 August से स्टार्ट हो रहा है, रैंकर्स बैच, जिसके अंदर अगर आप ये बैच लेते हो तो हर महीने यहां पर क्या होगा, हर हफ्ते इनफैक्ट यहां पर एक टेस्ट कराया जाएगा, जिसके अंदर अगर आप टॉप, टॉप रैंक अचीव करते हो तो आपको मॉनेटरी रिवॉर्ड भी दिया जाएगा। तो ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ इसको ज्वाइन कर सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर mamata banerjee ने कल ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को एक लेटर लिखा on rapes across the country, मतलब कि जिस प्रकार से देश के अंदर हर दिन रेप्स होते हैं उसको लेकर चिंता व्यक्त की। या आप देख सकते हो यहां पर उन्होंने ट्वीट किया है, I have written this letter today to the honourable prime minister of India. लेकिन आपको समझना यह है कि ये लेटर तब आया है जब कोलकाता में इसको लेकर बड़ी मात्रा में, सिर्फ कोलकाता नहीं पूरे देश भर में अगर आप देखिए तो बड़ी मात्रा में यहां पर प्रोटेस्ट देखने को मिला, क्योंकि 31 साल की जो ट्रेनी डॉक्टर है उसके साथ बहुत बुरा हुआ है, मतलब रेप हुआ और जिस तरह के वारदात सामने आए, जिस तरह के, अ, इंसिडेंट को बताया जा रहा है, मतलब इंसानों की रूह कांप जाएगी, इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर रेप और जो मर्डर केस हुआ है कोलकाता हॉस्पिटल में, उसके बाद ये आपको लेटर देखने को मिलेगा। लेकिन क्वेश्चन तो यहाँ पर यह है कि आखिरकार mamata banerjee ने अपने लेटर में क्या लिखा। देखिए, सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, मैं आपका जो अटेंशन है वो जिस प्रकार से देश के अंदर रेप हो रहा है, जिस तरह से रेप के अकरेंसेस बढ़ते जा रहे हैं देश के अंदर, उसकी तरफ आपका ध्यान लाना चाहती हूं। और साथ ही साथ ये कहा गया कि कुछ केसेस में रेप होता है और कुछ केसेस में तो रेप के साथ साथ जो महिला है उसका मर्डर भी कर दिया जाता है। यहाँ पर उन्होंने लेटर में लिखा कि अभी जिस हिसाब से डेटा अवेलेबल है उसके आधार पर ऐसा लगता है कि डेली बेसिस पर देश में करीब करीब 90 रेप्स होते हैं, ऐसा mamata banerjee ने अपने लेटर में लिखा। और इसकी वजह से उन्होंने ये कहा कि इस तरह के जो इंसिडेंट्स होते हैं इसकी वजह से हमारे देश की, हमारे सोसाइटी की जो कॉन्फिडेंस है और जो कॉन्शियंस है वो एक तरह से हिल जाती है और इसलिए ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह के जघन्य अपराध को हम किसी ना किसी प्रकार से रोकें, इसको पूरी तरह से खत्म कर दें। तो इसी को लेकर अपने लेटर में mamata banerjee ने तीन डिमांड रखी हैं। सबसे पहले तो उन्होंने यहां पर यह कहा है कि इस तरह के सीरियस और सेंसिटिव इश्यूज को निपटने के लिए हमें एक बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट कानून लाना होगा थ्रू स्ट्रिंजेंट सेंट्रल लेजिस्लेचर। मतलब ये कोई एक राज्य सरकार नहीं ला सकती, एक सेंट्रल कानून होना चाहिए पार्लियामेंट के द्वारा जिसके अंदर जो पनिशमेंट है वो एकदम ज्यादा हो, ज्यादा से ज्यादा पनिशमेंट हो, ताकि इस तरह के crime को हम रोक सकें। पहला उनका डिमांड लेटर में ये था। फिर दूसरा उन्होंने यहां पर यह बोला है कि setting up of fast track special court for speedy trial, मतलब देश में स्पेशली रेप जैसे जघन्य अपराध के लिए यहां पर फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट होना चाहिए ताकि जल्द से जल्द जस्टिस मिल सके। और तीसरा उनके द्वारा यह बोला गया कि कोशिश ये होनी चाहिए कि यहां पर पंद्रह दिन के अंदर अंदर ट्रायल जो है वो स्टार्ट हो जाए। अब देखिए, ट्रायल पंद्रह दिन के अंदर स्टार्ट होने का मतलब ये हुआ कि जो पुलिस की कार्रवाई है, इन्वेस्टिगेशन है, वो जल्द से जल्द कंप्लीट हो और चार्जशीट फाइल हो और उसके बाद ट्रायल जो है वो आपका कोर्ट में स्टार्ट होता है। तो ये सब कुछ पंद्रह दिन के अंदर अंदर हो जाना चाहिए, ऐसा mamata banerjee ने अपने पत्र में लिखा। ये तीन डिमांड रखा गया है। तो अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि एग्जैक्टली देश में इस समय सिचुएशन क्या है। देखो, मैं आपको एनसीआरबी का जो डेटा है उसके आधार पर बताता हूं। दो हज़ार तेरह में अगर आप देखोगे जो टोटल नंबर ऑफ रेप के केसेस रिपोर्ट किए जाते थे देश में एक साल में, उनकी संख्या पच्चीस हजार से भी कम थी। लेकिन दो हज़ार सत्रह आते, सत्रह अठारह आते आते इसकी संख्या चालीस हजार से ज्यादा हो गई। मतलब ज्यादा केसेस देश के अंदर रिपोर्ट किए जाते हैं। तो चलो ये तो अच्छी बात है कि यहाँ पर केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं कम से कम। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये चीज है, क्योंकि कई बार हमारे देश में अक्सर आप सुनते होंगे कि इस तरह के इंसिडेंट्स होते हैं, उसको छुपाने की कोशिश की जाती है। और ऑफिशियल हो, आ, मतलब देखिए ऑफिशियल आंकड़ा यहाँ पर बोला जा रहा है कि देश में हर साल चालीस हजार के आसपास जो केसेस हैं वो रिपोर्ट किए जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या चालीस हजार ही रेप होता है? क्या इससे ज्यादा नहीं होता होगा? बहुत सारे केसेस होते होंगे जो रिपोर्ट नहीं होते होंगे। लेकिन खैर जो भी है, यहां पर इसमें बढ़ोतरी देखने को मिली है। लेकिन चिंताजनक बात इसमें यह है कि कन्विक्शन रेट बहुत कम है। मैं आपको बताता हूं, दो हज़ार सत्रह में अगर आप देखोगे कन्विक्शन रेट बत्तीस परसेंट पहुंच गया था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है दो हज़ार उन्नीस में सत्ताईस पॉइंट आठ परसेंट हो गया। और जो मेट्रोपॉलिटन एरियाज हैं, चाहे दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, इस तरह के जो एरियाज हैं वहां पर कन्विक्शन रेट और भी कम है। मैं आपको बताता हूं, यहां पर टोटल एक लाख छप्पन हजार ट्रायल चल रहे हैं देश के अंदर, जिसमें सत्रह हजार केसेस में जो ट्रायल है वो कंप्लीट हुए और सिर्फ फोर्टी सेवन हंड्रेड केसेस में ही कन्विक्शन आपको देखने को मिलेगा। कन्विक्शन का मतलब होता है कि अपराधी को, अ, जो सजा है वो सुनाई गई है। तो ये कन्विक्शन रेट होना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि इस समय काफी ज्यादा कम है। लेकिन इससे भी ज्यादा चिंताजनक बात यहां पर यह है कि जो रेट ऑफ चार्ज शीटिंग है वो भी लगातार देश में नीचे जाता जा रहा है। मतलब कि बहुत सारे केसेस कोर्ट में पहुंच भी नहीं पाते हैं। तो क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि क्या स्ट्रिक्टर पनिशमेंट से देश के अंदर हम रेप जैसे जघन्य अपराध को रोक सकते हैं? क्या रेप को रोका जा सकता है अगर स्ट्रिक्टर पनिशमेंट किया जाए? क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे जो एक्टिविस्ट हैं वो बार-बार इस चीज को बोलते हैं कि देखिए यहां पर स्ट्रिक्टर पनिशमेंट से ज्यादा, मतलब कड़े कानून से ज्यादा जरूरी है कि जो ऑलरेडी कानून है उसका सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन किया जाए। क्योंकि आपको याद होगा निर्भया वाले केस में जब इंसिडेंट हुआ था तो उस समय वर्मा कमेटी की रिपोर्ट आई थी और उसके अंदर साफ-साफ बोला गया था कि we need to establish more effective response care system for rape and sexual assault. और इस रिपोर्ट की वजह से एक कानून बना था जिसको हम निर्भया कानून के तौर पर जानते हैं। और उस कानून में आपको याद होगा उसमें बोला गया कि गे-, गैंग रेप के केस में ट्वेंटी इयर्स की सजा होगी और अगर वो पर्सन रिपीट ऑफेंडर है तो उसको डेथ पेनल्टी दी जाएगी। लेकिन दोस्तों ये चीज आप अपने आप से खुद से पूछ कर देखिए कि जब से ये कानून आया है क्या हमारे देश के अंदर जो जस्टिस डिलीवरी है महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, क्या वो एक्चुअल में इंप्रूव हुई है? एंड I am sure कि आपको इसका जवाब मिलेगा नहीं। वो केस हुआ था दो हज़ार ग्यारह बारह में, वहां पर तो हमने बहुत स्ट्रिक्ट कानून बनाए थे, तो क्या उससे चीजें कम हो गई? इनफैक्ट निर्भया इंसिडेंट के बाद अगर आप देखोगे तो एक साल, साल भर तो, तो चीजें काफी अच्छे से इंप्रूव हुई थी, क्योंकि क्या था कि लोगों का कॉन्शियंस एक तरह से आप कह सकते हैं जग गया था, आ, लोग जागरूक हो गए थे, थोड़ा लोग चर्चा कर रहे थे इसके बारे में। तो निर्भया वाले इंसिडेंट के बाद एक साल तक तो यहाँ पर चार्ज शीट का जो नंबर है वो भी इंक्रीज हुआ था, जो नंबर ऑफ केसेस रिपोर्ट हुए थे वो भी अचानक से इंक्रीज हो गए थे। लेकिन उसके बाद क्या, जब यहाँ पर लोग इसके बारे में डिस्कशन धीरे-धीरे कम कर देते हैं, बातें कम कर देते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो सीरियसनेस है वो भी शायद आपको इन्वेस्टिगेशन में नहीं देखने को मिलती। और इसका परिणाम आप देख सकते हो, यहां पर जो चार्ज शीटिंग का रेट है दो हज़ार चौदह में सत्तासी परसेंट चला गया था, जो कि एक अच्छी बात है, लेकिन दो हज़ार सत्रह आते आते ये गिरकर वापस से इकसठ परसेंट हो गया। तो कहने का मतलब यह है कि जब भी कोई केस अचानक से मीडिया के, अ, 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 उसमें आ जाता है, लाइमलाइट में आ जाता है, आप इसके बारे में डिस्कस करते हो, सोशल मीडिया पे डिस्कशन होता है, तो अचानक से आप देखोगे तो law and order थोड़ा सा उसको, उसकी चर्चा होती है, पुलिस जो है वो थोड़ा सा जागरूक हो जाती है, वो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हो जाती है। लेकिन उसके बाद क्या, जैसे जैसे इसके बारे में डिस्कशन कम हो-, कम होता है, वैसे वैसे आपको, अ, प्रॉब्लम्स भी देखना स्टार्ट हो जाती है। खैर, यहाँ पर अब क्वेश्चन यह है कि क्या करना चाहिए? देखिए, एक ही चीज बताया जा रहा है यहाँ पर, जो प्रॉब्लम है इस समय, it is more to do with lack of efficacious implementation. मतलब यहाँ पर स्ट्रिक्ट पनिशमेंट से ज्यादा जो ऑलरेडी इस समय कानून है हमारे देश के अंदर, उसका सही तरीके से इंप्लीमेंटेशन हो, क्योंकि जब तक वो नहीं हो पाएगा तब तक यहाँ पर हम सोल्यूशन की तरफ नहीं जा रहे हैं। क्योंकि आप समझिए हमारे देश के अंदर क्या है, हम सब जानते हैं कि इस समय जुडिशरी कितनी ज्यादा ओवरबर्डन है, इसमें I am sure कि हर कोई इस बात को मानता होगा। तो भले ही आप कह लीजिए कि हम डेथ पेनल्टी देंगे, फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाएंगे, लेकिन उसका नतीजा क्या होगा? क्योंकि मैं आपको बता दूं कि कुछ साल पहले अनाउंस किया गया था कि फास्ट ट्रैक बनाया जाएगा, अभी तक उसको प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया। इसका कारण क्या है? इसका कारण सिंपल है कि हमारी जो जुडिशरी वो इतनी ज्यादा ओवरबर्डनड है, तो वहां पर कैसे केसेस चलेंगे? आपको एक अलग से स्पेशलाइज्ड जज लाना पड़ेगा, एक नया रिक्रूटमेंट, जुडिशियल रिक्रूटमेंट करना होगा ताकि उन फास्ट ट्रैक कोर्ट्स के लिए जजेस को अपॉइंटमेंट किया जा सके। जब जजेस ही नहीं हमारे देश के अंदर तो कैसे आप इन सब चीजों को इंप्लीमेंट कर पाओगे? तो ओवरऑल I hope आप समझ में आ गया होगा कि यहां पर जो प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन है वो सही से अगर हो जाए ना करंट कानून का, तो अपने आप चीजें ठीक सही तरीके से चल सकती हैं और कहीं ना कहीं ये जो केसेस होते हैं रेप के, उसमें काफी हद तक हम गिरावट देख पाएंगे। तो ये पूरा मामला है। खैर, जाने से पहले मैं आपको कुछ और भी बता दूं कि एक्चुअली ये जो पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर अभी चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही संज्ञान लेते हुए इस मामले की सुनवाई करने का निर्णय लिया है। और देखिए यहाँ पर जो कोलकाता पुलिस है और जो कोलकाता गवर्नमेंट है, उन, उनको बहुत कड़े शब्दों का प्रयोग किया उनके ऊपर और कहा है कि आपने बहुत बड़ी लापरवाही की है। स्पेशली आप देख सकते हो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जिस प्रकार से कोलकाता पुलिस ने जो अननेचुरल डेथ का केस रजिस्टर करना था उसमें काफी डिले किया है, ये बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली डिस्टर्बिंग है। यहां पर जिस तरह से सीक्वेंस हुआ है, जो टाइमिंग हुआ है लीगल फॉर्मेलिटीज का, ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि चीजों को सीरियस तरीके से नहीं लिया गया अथॉरिटीज के द्वारा। क्योंकि उनका ये कहना था कि नाइन्थ ऑफ अगस्त को ये जो इंसिडेंट हुआ था, आपको याद होगा, ये सुबह हुआ था, करीब तीन चार चार बजे के आसपास बताया जाता है। लेकिन यहां पर यह बोला गया कि अननेचुरल डेथ रजिस्टर करने से पहले ही करीब शाम को छह और सात बजे के बीच में जो पोस्टमार्टम होता है वो भी कर दिया गया। तो इससे क्या निकल कर आता है कि हो सकता है कि जानबूझकर जो एविडेंस है उसको छुपाने की कोशिश की जा रही हो। और इसीलिए आप देखोगे यहां पर बेंच में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ साथ जो जस्टिस जेबी परदीवाला हैं, उन्होंने ये चीज कहा कि I have not encountered this in my thirty years, मतलब पिछले तीस सालों में मैंने इस तरह की चीजें कभी नहीं देखी हैं। तो इसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने वेस्ट बंगाल सरकार को काफी कड़े शब्दों का इस्तेमाल किया और साथ ही साथ ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट ने कि जितने भी डॉक्टर्स इस समय प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपना प्रोटेस्ट इस समय रोक दीजिए और आप ज्वाइन कर लीजिए वापस अपनी ड्यूटी, और आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि उनको ये भी डर है कि अगर वो वापस वर्क पर जाती हैं डॉक्टर्स तो हो सकता है कि सरकार उनके खिलाफ कोई एक्शन ले ले कि आप प्रोटेस्ट क्यों कर रहे थे। तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको भरोसा दिया कि आपके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लिया जाएगा। और इसीलिए आप देखोगे यहाँ पर जो एम्स के रेसिडेंट डॉक्टर्स हैं उन्होंने जो स्ट्राइक है उसको अभी के लिए खत्म कर दिया है। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि अगली डेट को, अगली जब सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में, उसमें जो कोलकाता पुलिस ऑफिसर है जिसने पहली एंट्री दर्ज की थी इस पूरे मामले में, उसको प्रेजेंट होना होगा, उसको पर्सनली आना होगा और बताना होगा कि एग्जैक्टली किस टाइम उसने केस की एंट्री की थी। तो देखते हैं आगे इसको लेकर क्या होता है, बट I hope कि इस वीडियो के माध्यम से काफी कुछ आपको जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो, who launched all women conference in 1927 at Madras? और इसका जो राइट आंसर है आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ ये तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code AnkitLive to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।